हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सभी की पढ़ाई काफी अच्छे से चल रही होगी। और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्लेटफॉर्म Scoreplus Foundation पे, और मैं हूं आपका अपना मैथ्स एजुकेटर संतोष। तो चलिए बच्चे, आज का सेशन स्टार्ट किया जाए। चलिए, आप पिछले सेशन में बच्चे हम लोगों ने इसका जो इंट्रोडक्शन वीडियो था वो देख लिया था, बहुत ही प्यार से देखा था हम लोगों ने इस सेशन का इंट्रोडक्शन। क्या इंट्रोडक्शन? इस इंट्रोडक्शन में हमने क्या पढ़ा था भाई? इस इंट्रोडक्शन में हम लोगों ने स्क्वायर वाला तरीका पढ़ा था, स्क्वायर वाला मेथड पढ़ा था, जिससे हम क्या करते थे, सॉल्व करते थे। किसको सॉल्व करते थे भाई? Quadratic equation को सॉल्व करते थे। किसको सॉल्व करते थे? Quadratic equation को सॉल्व करते थे हम लोग। तो हम लोगों ने यह देखा था कि कंप्लीटिंग मेकिंग स्क्वायर कैसे होता है, सॉल्व करते हैं उसको। तो इसी पे हमें आज पूरे के पूरे क्वेश्चंस करने हैं। यहां पे इंस्ट्रक्शन अपना मिसिंग है वही, लेकिन वैल्यू निकालनी है x की with help of completing square method. Completing square method. चले आइए इसको सॉल्व किया जाए। क्या बोला गया था कि जो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है आप उसे क्या करेंगे, वन बनाएंगे। ऑलरेडी वन है, कोई बात नहीं, आगे चले। एक्स स्क्वायर माइनस, इसको फॉर्मूला का टू ए वाला पार्ट होता है उसमें तोड़ दो, two three x zero x square, ये फॉर्मूला वाला, ये एक्स प्लस थ्री का स्क्वायर, ये अपने मन से ऐड किया हम लोगों ने, ये वाला वैल्यू हम लोगों ने क्या किया है, अपने मन से ऐड किया है, तो उसको माइनस भी कर दो, प्लस थ्री जीरो। चले आगे, अब क्या हो जाएगा, x square minus two three x plus three square. यहां तक तो दिख रहा हो आपको, क्या दिख रहा है कि ये x माइनस थ्री का स्क्वायर है, ये x माइनस थ्री का square minus nine plus three is equal to zero. X minus three का स्क्वायर ये क्या देगा अपने पास, minus six is equal to zero. X minus three का square is equal to six. Clear बच्चे? यहां तक तो किसी को कोई डाउट या समस्या नहीं होना चाहिए, यहां तक तो किसी को डाउट या समस्या नहीं होना चाहिए। अब आगे चलते हैं।
x minus three का स्क्वायर ये कितना था अपने पास? सिक्स। X माइनस थ्री क्या हो जाएगा? Root six, root six. चले अब x minus three root six, अब ध्यान देना, अब ये जो वैल्यू है बच्चे, इसकी वैल्यू दो वैल्यू आएगी, एक पॉजिटिव में और एक निगेटिव में, एक पॉजिटिव में और एक निगेटिव में। तो यहां से x की वैल्यू क्या हो जाएगी? थ्री प्लस रूट सिक्स और एक बार three minus root six. Clear है? चले आगे, three plus root six, three minus root six, क्योंकि रूट को जब ओपन करेंगे तो दो वैल्यू आएगी अपने पास। क्लियर है? X square minus four x तो साफ साफ दिख रहा है। चलिए X square minus two formula वाला, ये टू और ये x plus one is equals to zero, x square minus two, two x plus इसका स्क्वायर माइनस इसी का स्क्वायर प्लस वन जीरो। यहां से लेकर यहां तक क्या होगा मेरे भाई, ये x माइनस टू का whole square minus four plus one, x minus two का स्क्वायर, ये वैल्यू क्या देगा? Minus three is equal to zero. चले आगे, चलिए आगे चला जाए। क्या है? X माइनस टू का square is equal to three, x minus two is equal to root three. अब भाई इसकी दो वैल्यू होगी, प्लस और माइनस, प्लस और माइनस। क्लियर? तो यहां से एक बार x minus two is equal to x minus two is equal to plus root three, एक ये वाला, दूसरा क्या x minus two is equal to minus of root three, ये वाला। यहां तक क्लियर। यहां से x की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे भाई? टू प्लस रूट थ्री। यहां से x की वैल्यू क्या? Two minus root three. Clear है बच्चे? चले आगे, चलिए बहुत सही। X square plus eight x minus two, x square plus eight x minus two is equal to zero, x square plus formula वाला टू अलग किया फोर और ये x minus two is equal to zero, x square plus two four x, अब ये इसका स्क्वायर फोर का स्क्वायर ऐड किए तो माइनस भी करेंगे, यहां से लेकर यहां तक मेरे भाई क्या होगा बताओ जरा। X plus two, x plus four का स्क्वायर, x प्लस फोर का square minus sixteen minus two is equal to zero, x plus four का स्क्वायर ये क्या देगा minus eighteen is equal to zero, zero. आगे चले, चलिए क्या हो जाएगा, x प्लस फोर का स्क्वायर इज इक्वल्स टू में क्या मेरे बच्चे eighteen, x plus four eighteen, ये उधर जाकर क्या रूट, इसको और अरेंज कर दे नाइन इंटू टू, तो क्या आ जाएगा x plus four is equals to plus और माइनस, क्योंकि रूट प्लस माइनस वैल्यू देता है। क्या होगा थ्री रूट टू। अब उधर इसको लेकर चलो, एक बार प्लस के साथ माइनस है ये, minus four plus three root two, और एक बार माइनस के साथ माइनस फोर, यहाँ पे प्लस तो आपकी बार माइनस। क्लियर है मेरे बच्चे? चलिए आगे, क्लियर है? चलिए बहुत अच्छे। Four x square plus four root three x plus three. चलो पहला काम इसके कॉफिशिएंट को क्या करना, वन बनाना, फोर से डिवाइड कर दो तो क्या हो जाएगा x square plus root three x plus three by four is equal to zero. Clear है बच्चे? आएगा, ध्यान से देखना, फोकस होकर। फॉर्मूला वाला टू अपने मन से लगाए हैं, इसको हटाने के लिए यहां पे टू लगा दिए, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। इसको इस तरह से एक्स, ये वाला चीज है ना, इसको स्क्वायर ले लिया इसका एक बार और एक बार माइनस कर दो, plus three by four is equal to zero, is equal to zero. यहां से लेकर यहां तक क्या होगा बच्चे, ये होगा x plus root three by two का होल स्क्वायर। अब इसकी बारी है minus root three, sorry sorry sorry, root three का स्क्वायर करोगे तो थ्री, नीचे में four, plus three by four.
ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गया, ये दोनों तो कट गया अपने आप, क्या बच गया? X plus root three by four का square, x plus root three by four का स्क्वायर। तो यहां से x क्या हो जाएगा? Minus root three by four minus root three by four. दो बार, क्यों दो बार? पावर टू है, क्वाड्रेटिक है, इसीलिए। क्लियर है बच्चे? चलिए two x square plus five x minus three, two x square plus five x minus three, इस चीज को हमें सॉल्व करना है बाय कंप्लीट स्क्वायर मेथड। क्या पहला काम कोएफिशिएंट को एक बनाना एक्स स्क्वायर क्यों, तो क्या हो जाएगा x square plus five by two x minus three by two is equal to zero. ध्यान से देखना बच्चे, एक्स स्क्वायर प्लस फॉर्मूला वाला टू, इसको हटाने के लिए नीचे में क्या आ जाएगा? टू इंटू टू, ये टू तो पहले से था, इस टू को लाए हैं, into x minus three by two is equal to zero. चले अरेंज करें, x square plus two five by four x, इसी का स्क्वायर जोड़ दें और घटा दें, ऐड कर दें और सब्सट्रैक्ट कर दें, प्लस फाइव बाई फोर का स्क्वायर ऐड किया, माइनस फाइव बाई फोर का स्क्वायर सब्सट्रैक्ट किया, और पहले से क्या है minus three by two is equal to zero. यहां से लेकर यहां तक क्या होगा मेरे भाई, यहां से लेकर यहां तक क्या होगा बताओ? ये होगा भाई साहब x plus five by four का होल स्क्वायर, अब इसकी बारी minus twenty five by four minus three by two, sorry four है तो सिक्सटीन हो जाएगा, फोर ये sixteen is equal to zero. अब आगे चले, चलिए यहां तक तो किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए x plus five by four का स्क्वायर है अपने पास, minus twenty five by sixteen minus three by two is equal to zero. X plus five by four minus, sorry minus बात की बात है, एलसीएम ले लो मेरे भाई, इसका क्या होगा सिक्सटीन टू का sixteen minus twenty five minus twenty four, clear है? Minus twenty five minus twenty four clear है? Is equal to zero. क्या होगा x plus five by four square, ये कितना देगा?
minus forty nine by sixteen is equals to zero. इसको आप उधर लेकर चले तो ये माइनस है, उधर जाएगा तो क्या होगा, पॉजिटिव होगा, उधर जाएगा तो क्या, positive. X plus five by four square, उधर जाकर forty nine by sixteen zero. X plus five by four, इस पे रूट आ जाएगा forty nine by sixteen. X plus five by four, यहां से दो value plus minus seven by four, plus minus seven by four. अब इसी चीज को अरेंज कर दें, इसी चीज को एक बार प्लस के साथ और एक बार माइनस के साथ। X plus five by four क्या होगा, सेवन बाई फोर, प्लस लिया, x is equal to seven by four minus five by four कितना आ जाएगा, टू बाई फोर, तो ये वन बाई टू अपने पास एक वैल्यू। फिर दूसरा वैल्यू ले, x plus five by four is equal to minus seven by four, x is equal to minus seven by four minus five by four minus twelve by four minus three, one by two आया और माइनस थ्री आया, वन बाई टू और माइनस थ्री। चले आगे, इसको भी सॉल्व किया जाए। चलिए, x square minus x by three minus two by three, यहां तक तो किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए। क्लियर? क्या किया है? कुछ नहीं किया है, बस एक्स स्क्वायर के जो कोफिशिएंट है उसको हम लोग वन बनाया, उसको हमने वन बनाया है। वन बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा। चले, is equals to zero. Formula वाला पार्ट, ये टू ऐड किया एक्स, इसको हटाने के लिए नीचे में सिक्स आ गया, minus two by three zero. थोड़ा और अरेंज कर लें, two one by six into x, इसी का स्क्वायर ऐड कर दे और इसी का स्क्वायर क्या करें, सब्सट्रैक्ट कर दे। चलो आ जाए, इसी का स्क्वायर क्या किया, ऐड किया, इसी का स्क्वायर क्या किया, सब्सट्रैक्ट किया, minus two by three equal to zero. भाई साहब यहां से लेकर यहां तक की रामायण को तो आप समझ ही गए होंगे, देखते हुए आपको पता चल ही गया होगा कि ये क्या होगा, ये होगा आपका x minus one by six का square minus one by thirty six minus two by three is equals to zero. चले आगे, अरे हाँ यार ना कुछ तो बोलो मेरे भाई। चले चलो, x minus one by six आराम से बच्चे पेशेंस के साथ धैर्य बना के रखिए। X minus one by six minus one by thirty six minus two by three is equal to zero. X minus one by six का स्क्वायर एलसीएम ले थर्टी सिक्स माइनस वन आएगा, ये हो गया बारह, बारह दूनी चौबीस। X minus one by six का square minus twenty five by thirty six is equal to zero. इसको अब उधर लेकर चले तो इधर माइनस में है, उधर जाएगा तो क्या होगा, पॉजिटिव में होगा। इधर माइनस में है, उधर जाएगा तो पॉजिटिव में है। X minus one by six का square is equal to twenty five by six, sorry thirty six, x minus one by six, ये ट्वेंटी फाइव बाई थर्टी सिक्स का रूट आ जाएगा। X minus one by six is equal to plus minus five by six, plus minus five by six. अब बताओ जरा यहां तक किसी को दिक्कत, कोई डाउट? कोई डाउट नहीं है भाई साहब। तो चलिए आगे चलते हैं। अब एक बार ले लिए प्लस वाला वैल्यू फाइव बाई सिक्स और एक बार ले लेंगे माइनस वाला वैल्यू। क्लियर है? एक बार क्या लेंगे प्लस वाला और एक बार माइनस वाला। X is equal to five by six plus one by six, six by six one, one आया। अगली बार माइनस ले, minus five by six, minus value लिया मेरे भाई, x is equal to minus five by six, ये माइनस उधर जाकर प्लस वन बाई सिक्स, कितना four, minus four by six तो minus two by three, minus two by three. यहां तक तो किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चले आगे, इस क्वेश्चन को आप खुद करेंगे बच्चे, थोड़ा सा लेंदी जाएगा कैलकुलेशन, लेंदी जाएगा कैलकुलेशन, ऐसा नहीं कि नहीं जाएगा, लेकिन इसको आप खुद करेंगे क्योंकि आपको सीखना भी है, समझना भी है, चीजें करना भी है। चलिए इसको करते हैं, समझिएगा। पहला काम जो हम करते आ रहे हैं, एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट को क्या करेंगे, वन बनाएंगे।
तो क्या हो जाएगा, x square plus three by seven x minus four by seven is equal to zero. अब फॉर्मूला वाला पार्ट शुरू होता है, अब फॉर्मूला वाला पार्ट शुरू होता है, x square plus two, two अपने मन से ऐड किए मल्टीप्लिकेशन के टर्म्स में, तो उसको हटाएँगे कैसे, विथ हेल्प ऑफ डिवीजन। तो थ्री सेवन तो था, टू भी आ जाएगा, तो fourteen minus four by seven x square plus two three by fourteen x. अब ये जो है इसी का स्क्वायर ऐड कर दो, इसी का स्क्वायर सब्सट्रैक्ट कर दो, हो जाएगा। Three by fourteen square add करा, थ्री बाई फोर्टीन सब्सट्रैक्ट करा, minus four by seven is equal to zero. अब ये क्या है मेरे भाई, x plus three by fourteen का square minus three by fourteen का square minus four by seven is equal to zero. आगे की रामायण आप खुद करेंगे, आगे का कैलकुलेशन आपको खुद करना है। क्लियर बच्चे? और आपको सॉल्व करके जो भी आंसर आए बच्चे कमेंट करना जरूर, ताकि मुझे भी तो पता चले कि चीजें आपकी क्लियर हो रही हैं या नहीं। चले इसको देखो, अच्छा क्वेश्चन है। चलिए पहला काम वही, x square minus two by three x minus one by three. अब फॉर्मूला वाला टू, टू इसको हटाने के लिए नीचे में तो ये सिक्स हो जाएगा। अब इसी का स्क्वायर ऐड कर दो, प्लस टू बाई सिक्स का स्क्वायर, इसी को सब्सट्रैक्ट कर दो। पहले से ये क्या था अपने पास, minus one by three is equal to zero. यहां से लेकर यहां तक क्या होगा, x minus two by six, two by six का स्क्वायर इज इक्वल्स टू, ये टू बाई सिक्स है बच्चे, तो इस टू बाई सिक्स को हम कैंसिल भी तो कर सकते हैं, कर दे तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई थ्री। अरे रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, इतना गलती, माइनस है ना, वन बाई थ्री का square minus one by three is equals to zero.
सेम चीज यहाँ पे भी कर दे, x minus one by three का स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा one by nine minus one by three is equals to zero. अब, अब आगे का काम कर ले, क्या करें, आगे का काम करते हैं। यहां तक तो किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं मेरे भाई, x minus one by three का स्क्वायर, एलसीएम लिया nine, minus one minus three is equals to zero, x minus one by three का square minus four by nine is equals to zero. इसको अब इधर लेकर चले, x minus one by three का square is equals to four by nine, x minus one by three ये हट गया तो ये होगा x minus one by three, ये क्या देगा plus minus two by three, plus minus two by three. चले आगे, plus minus two by three देगा ये चीज। चलते अब तो इधर लिख लेते हैं, एक बार क्या ले लेंगे प्लस वाला और एक बार माइनस वाला, एक बार प्लस वाला और एक बार माइनस वाला। x minus one by three is equal to plus वाला लिया पहले two by three, x minus one by three is equal to two by three, two by three तो थ्री बाई थ्री कितना आ गया वन। ये अपना पहला आंसर। दूसरा क्या है अपने पास, दूसरा क्या है x minus one by three is equal to minus of two by three, x is equal to minus two by three, इसको इधर लेकर चले क्या हो जाएगा plus minus one by three. Clear है बच्चों, क्लियर है? चले आगे, चलिए बहुत अच्छे। इस क्वेश्चन को बच्चे आप जल्दी से खुद करेंगे, खुद करेंगे क्योंकि हमने बहुत क्वेश्चन कर लिया इस पे, तो अब आपको आइडिया लग गया होगा कि कैसे स्क्वायर बनाते हैं, कंप्लीट स्क्वायर मेथड क्या होता है, तो इसको आप खुद कीजिए। चले आगे, चलिए आइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, शानदार। कुछ नहीं करना बच्चे, एलसीएम ले लो बस। एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा two minus five x plus two x square is equals to zero. Cross multiplication करें, Two minus five x plus two x square is equal to zero आ गया। अब आगे चले, आगे क्या हो जाएगा, इसको अरेंज कर दो। अब अब अपने पास जो रिक्वायर्ड इक्वेशन है मेरे भाई, क्या है वो? Two x square minus five x plus two is equal to zero. अब आप ये बताओ जरा, कितना सिंपल क्वेश्चन है, क्या ये नहीं होगा? क्या ये नहीं होगा? करो आंसर जो भी आए बच्चे, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, इसलिए मैंने जानबूझकर इसको छोड़ा है आपके लिए, और आप इसको कीजिएगा जरूर। जो भी आंसर आए सॉल्यूशन के बाद आप कमेंट करके बताना जरूर, कमेंट करके बताना जरूर। चले चलो, हाँ ये अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ध्यान दो। इस क्वेश्चन को हम लोगों ने फैक्टराइजेशन मेथड से भी किया था, स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से भी किया था, लेकिन यहाँ पे अब क्या है, हमें परफेक्ट स्क्वायर बनाकर चीजों को सॉल्व करना है, तो साथ बने रहिएगा। चलिए पहला काम सिंपल सा वही जो हम अब तक करते आ रहे हैं, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट्स को क्या बनाएंगे बच्चों, वन बनाएंगे। क्या बनाएंगे? वन बनाएंगे। चले x square plus b x minus a square minus b square, नीचे में भाई फोर, क्योंकि फोर यहां पे रखेंगे तो फोर फोर कट जाएगा ना। क्लियर हो पा रहा है? आराम से बच्चे, हड़बड़ी नहीं करना है। एक्स स्क्वायर प्लस, समझना अब, ये बी है, ये बी और ये एक्स, क्लियर? थोड़ा अलग लिखते हैं, क्यों लिखा वो अभी आपको पता चल जाएगा। फॉर्मूला वाला टू जोड़ दिया, इसको हटाने के लिए नीचे टू, दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। चलो अब इसको लिख दे minus a square minus b square, समझिएगा अब, x square plus two b by two, ये जो होता था इसी का ना स्क्वायर हम लोग ऐड करते थे और सब्सट्रैक्ट करते थे, कर दो, b प्लस टू का स्क्वायर ऐड किया, b प्लस टू का स्क्वायर सब्सट्रैक्ट किया, minus a square minus b square by four. यहां से लेकर यहां तक जरा ध्यान से देखो मेरे भाई, क्या है ये, x plus b by two का होल स्क्वायर। यहां पे अगर साइन के साथ कंफ्यूजन हो रहा है तो बच्चों कोई बात नहीं, सबको उधर लेकर चलो, सबको उधर लेकर चलो। B square by four plus a square minus b square by four, clear? आगे चले, x plus b by two का स्क्वायर B square by four, इसको तोड़ रहे हैं भाई, ये a square by four minus b square by four, ये दोनों तो गया गया तो भाई काट दो, भगा दो इसको। X plus b by two का स्क्वायर क्या बच गया, ए स्क्वायर बाई फोर। अब रूट हटाने की बारी आ गई, x plus b by two a square by four का root, x plus b by two plus minus a by two. बताओ ये आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। एक बार ले ले प्लस वाला, एक बार क्या ले प्लस वाला और एक बार माइनस वाला। चलो x plus b by two is equal to plus वाला ले रहे हैं अब की बार ए बाई टू, तो यहां से x क्या आ गया, a by two minus b by two, इसी को अरेंज कर दे तो a minus b by two. फिर दूसरी बारी अब किसकी है, माइनस वाले की, x plus b by two is equal to minus of a by two, x is equal to minus a by two minus b by two, minus common ले लिया, a plus b by two. बताओ इस क्वेश्चन में था कुछ, बताइए जरा। ये तो स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म उससे भी इजी है। क्लियर है?